वंस अगेन बहुत बहुत धन्यवाद मैंक सर आपका बहुत दिनो बाद येस आफ्टर आइधिंग दो से तीन तीनो बाद हम शूट कर रहे हैं और मुझे बहुत खुशी हो रही है क्योंकि आज का जो टॉपिक है बहुत इंट्रॉस्टिंग है वैल सधीको मेरे लाइफ में ऐसा बहुत बार ऐसा चीज काश ये मुझे पहले पता होता का चाहिए वो प्रेडिंग में हो अगर कोई सही मैंटर होता तो वो मुझे जरूर सिखाता कि काश, सरी जो काश शब्द न बहुत इपोटेट और मैं चाहता हूँ उस काश को लेके आ होती है जैसे अभी बच्चेएं को अगर विश्चेंट के बारे में मनी की बारे में बजट के बारे में सेविंग के बारे में हम वाइने में सब पता नहीं होता था उनको हमको कहां पता रहेगा ठीड में सब चीजे जान गए होता है था पता कितना कहां तक होते हैं यह होती है बट यह जवाना बहुत बदल गया है सब्सक्राइब करते हैं कि क्या क्या चीज़ेंट करती हैं अपने को और उस को करने के क्या क्या तरीके हैं उसके वारे हम डिस्ट करते हैं प्लीज सर प्लीज जो कि हम में थोड़ा बहुत चोटा सा पीपीटी त्यार किये जो अपने एक्स्प्रियेंस से त्यार किये हैं जो मैंने फुट फील किया है मुकेश जी वह मैं सेर करना चाहूंगा कि है एक गोल नकरीच होना चाहिए आद्नी का कि एक सेट टार्गेट होना चाहिए जोत चरो कि हम कटाने वाला नहीं था खुछ करने वाला नहीं कि बाते करते हैं घृक कि और वेकार वह currently भी जवाना बदल गगया है सोचने का बदल गया है तो एक कांग्रीट गोल जोरी है में किसी उस्तीजन है में यह कोई इंपलॉई है यह या को कई एंट्रूनिय wow कोई इंटरप्रेणोर रहे यह व्यक्तिंस मैं तूर कांदिस रिपोर्ट एबरी डे फ्रम नाइन टुए एलेमने अभी क्या होता है यह जो कस्टिनेशन का प्रॉसेस नहीं बड़ा गंदा होता है हर आदमी टाला मोटोली करता है आज नहीं करेंगे मंदे को कर लेंगे कर लेंगे इस चीज़ को बचने के लिए सबसे पहल पहले से बना करके तो वह जो हो रही है और जो च्टे चूटे चूटे टार्गेस के साथ होनी चाहिए जब आप बड़ा टार्गेट किसी चीज़ में बना दो तो उतना पहाड सा लगने लगता है तो उसमें क्या होता है कुसको करने मादरी को एक तरीके से जीजक होती है सा लगता क्या बहुत लंबा है कोन करेगा बड़ टार्गेट चोटा-चोटा कर दोगे तो जैसे इससे कंपीट करते जाओगा आपको चला जाएगा इवन आफ्टर कंपीटिंग डैट गोल्ट आप रियलाइस करोगे कि यह चीज मेरे को पहले कर लेना चाहिए इसे सुब है कि यार हम पहले क्यों नहीं आ रहे थे ऐसा क्यों कर दिया हम सो सेट टार्गेट इनी स्मॉल स्मॉल केसे ठीक छोटे-छोटे से नेक्स्ट विक स्टार्ट मंडे वर्कां डिस रिपोर्ट इबरी डे फ्राम नाइन टू एलेवन है ठीक है जैसा कि मैंने आपको बता है ब्रेक योर वर्क इंटुई स्माल एंड मैनेजबिल स्टेप्स ठीक है अब बड़े जो टार्गेट होते हैं उसमें प्रोकस्टिनेशन क्यों होता है प्रोकस्टिनेशन इसलिए होता है कि बेसिकली जब टार्गेट आप बड़े कर देते हो जो कि आपको बड़ा लगने लगता है तो फिर आप टाला मोटोली करने लगते हो काज दी कल कर लेंगे पर्सों कर लेंगे ठीक है जब उस टार्गेट को छोटे-छोटे कई टुकडों में बाढ़ देते हो आप तो वह एक टुकडे को दिरे-दिरे करते जाते तो आपका पार्ट भी कंपीट होते चला जाता तब प्रकस्टिश्टर के जो हैबिट हो देदर डिलीट होती चलिया थी ठीक है तो इसी चीज़ को मैंने बताने के कोशिच किया है यह सब हीउमन बीइंग के लिए किसी भी फिल्ड में हो फाइनान्स में हो एकाउंट में हो ट्रेडि सोर्सेश मतलब कि आपको जो भी टास्क है उसका टू बहुत में लिस्ट बनाईये ऊसको तो आगे के जो टास्क है वो जल्ली जल्दी कम्पीट होते ही चले जाते हैं डिसाइट तू अनली वर्क आने और प्रजेक्ट फार्स्ट टू मिनट्स एट फस्ट ठीक है तो आपका जो स्टेप है वह पहले छोटे टास्क से शुरूर ना चीए यानि कि जो आपकी स्टेर्स जेसे जेकर आपा जैसे इसे इनिंग और चारते हरी उन्ट करनी जाता है तो आपको फास्ट करनी है उसके बाद चीजों को शास्ट करना है तो प्रोकस्केशन लिए हो जाएगी अभी जो बच्चों के सब्सक्राइब क्या क्या करना आपको लाइफ ही उसको विजुलाइज करो, फेंटेसाइज ज्यादा तर लड़के क्या है, फेंटेसाइज करते हैं, विजुलाइज नहीं करते हैं, तो फेंटेसाइज में और विजुलाइज में बहुत डिफरेंस है, ठीक है, तो अपने लाइफ को विजुलाइ जो है अपने आप देदे दुर हो जागा तो इनर्जी आएगी अंदा से करने के लिए, काम करने के लिए, इनर्जी जब आएगी तो आप काम पी जाओगे, फिर उसको आप टालोगे नहीं, नेक्स सेशन के लिए नहीं रखोगे आप, तो विजुलाइज़ाइसन बहुत जो इसाइघ काम करेंगा, इसाइढानशाश में यहि accelerate, फिर आप लिए ओवर्क प्लेस के लिए नेक्टर ahead इसाइज़ाइज़ाइक हो खर रूए-फिंवर्क नयक्ने प 미це, जो सब्सक्राइश आप.. को घ्राइ – नहीं करते हो, अपने आपको पूरी स्क्रिक करते हो। यहुष फीर करने लोगों को डिन बाद, जब लोग फील करने लोगोंगे, प्रकस्ट्र dissertation आपके तो आपको इस सब चीज़ें दूर हो जाएगी इस इंटरमेडिये माइल स्टोंस और डेडलाइन वाइन चीज़ें ठीक है एक डेडलाइन थोड़ा सा आप अगर आपको मालों कोई प्रजेक्ट दस दिन में करना है तो उसको साथ दिन ही रखिए आपको मेरे को I have to complete within seven days ठीक है तो साथ दिन कहीं रखिया प्रोजेक्ट को तो उसमें क्या होगा का प्राम करने के तरीका थ्ट्रासा और बदलेगा ठीक है तो उससे जो है कि फास्ट क्युल्ड को Rispo समझे वर्किंग प्रोशसें इन्वाल होगा तो उससे जो है की काम जो जो है जो द से आपर कीत तरहके तो काम के चाहendedं होना तो साथ डिन आि यह चाहिए तो चाहिए अग्रोडिक से एक काम करते हूँ जितना है उससे थीरुह तो इसे क्या होगा कि आपका काम करने का जो स्पीड है वह फास्ट रहेगी शेडूल और वर्क एकांटिंग प्रट्टिविटी साइकिल अब वह जैसे मैंने टू-डू लिस्ट की बारे में बात किया था आप चैनली तो टू-डू लिस्ट से क्या होगा कि आपका जो डेली क काम है did morning में आफने टू-डू बना लिया या evening में सोने से पले आपने टू-डू-डू बनाले, next day आपको क्या करना है तो यू है थे यूे थिपास्टू शो यह करना है, तो इने भी हैं आट पे ऋश्क्रें दिमाग वी तो सोच लेते हो कि आपको क्या क्या कल करना है लेकि वह बहुत जो रही हैं यह त्री टॉपिक्स हैं मुकेजी जित जो कि मैंने आपके छोटे से वीडियो के लिए मैंने बनाई थी बाकि अगर कोई कोश्चन्स हो तो आप पूछा कते हैं मेरे से तो जो आप टू डू लिस्ट की बात कर रहे हैं ञदि पिल्पीन बना लिया पर से अगर अगर आपने वीफी डुन लिष्ट भन लिया तो फिर उतको बोजज लगने लिए बहुत ज़्यादा दिखने लगेगा बेटर यह है कि उसको जितना सेग्रिगेट करते हो उतना सेग्रिगेशन में करके बना हुआ ठीक है और सर मेरे दूसरा सवाल है कि अट टाइम क्या मुझे एक ही काम पर फोकस करना चाहिए और मैं मल्टिपल काम को अट टाइम करूँ तो फीजिविलिटी ज्यादा अच्छा कहां पर नहीं देखे दोनों में अंतर है मल्टिपल काम आपका किस तरह का है और सिंगल काम वर्क आपका किस तरह का है ठीक है और सारा काम को आवे एक साथ कर नहीं सकते हैं तो उस बना पर तो डू लिस्ट के साथ तीज तो इसका प्रिट्र काम है तो अपने यह भी बताया था कि जो अपने जो आपके काम है है उसमें जो सबसे चोटा या जो सबसे चोटा काम है वो करो सबसे लिए टाइनी स्टेप अपने आपको पहले पंप करो उसके बाद आप धिरे-धिरे प्रोग्रेस करो जैसा आपने क्रिकेटर वाला प्रोग्रेट नहीं रहेगा आप दस घंटे का है अब एक आएक आप देख लिए तो लगाता है तो आप दस घंटे नहीं कर पाओगे तो फिर आपको प्रकस्टिनेशन आप तहा भी हो जाएगा कल कर लूगा परसर कर लूगा अगर आज उसी को पार्ट में डिवाइड कर ल अगर आप सभी को यह वीडियो कोशी से अच्छी लग रही है तो प्लीज डू लाइक शेर सब्सक्राइब और प्लीज हमारे साथ मैंक सर को भी वाइड रही है थैंक यू मैंक सर बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके इस बिन लवली तॉकिंग तो यू सर अगली बार क्राम आएंगे कुछ अच्छे टॉपिक के साथ और जो डिस्किस और लेट्स हेल पार कम्यूनिटी थैंक यू वेरी मच सर बाबाय टेक केर क्राम जू करते हैं लुकिंग गार लेट्स. अवस्यार जबेट धूसे और लेट्स. यू वेरी थैंक यू सर ले दूम झाल झाल झाल